कि यह से 22 में है अपन लोग किसी कोई प्रॉब्लम आया यह पढ़ाऊंगा आप लोग को समझा टाइमिंग डिफरेंस ऐसी चीज़ है जो एक साल बनता दूसरे साल खतम हो जाता इसे साल खतम हो जाता सब्सक्राइब कभी ना कभी वो डिफरेंस नील हो जाता एक साल डिफरे अब लोग काई बनेंगे डिटिय अपन लोग सिर्फ और सिर्फ टाइमिंग डिफरेंस पर बनेंगे पर और मेंन डिफरेंस पर क्या बनता तो डिट यह बनता गया यहां तक किसको कोई डाउट होगा तो कुछ हो कोई तो डाउट होगा इसको कोई डाउट है गया नहीं सर हम मुह नहीं खोलेंगे ठीक है बैठर होगा जो भी डाउट होगा प्लीज पूछा करो पड़ा चलो अब अपन लोग देखेंगे की डिटी ए बनता की डिटी एल बनता और कब कुनसी चीज बनती है यह एस की जान है यह सबसे यह पूछेंगे की डिटी ए बन रहा की डिटी एल देखो यह वैसे मालूम किया मेरे समय यह सब चीजे उतर उतर की निचे इंटर में आती यह इंटर में आ गया लेकिन क्या करा यह एस मालूम के कम से कम यह 50-100 पेच का इस तबड़ा इस इंस्ट्यूट ने क्या करा दोच क्या मलूम को क्यों इतनी गाई है लेकिन उन्होंने फाइनल में भी है इंटर में भी है यह जो सब आप लोगों को अपने एक्जांपल पर से उनका इग्जांपल अपन लोगों बात में देखते हैं कि यह सब लोगों को स्क्रीन दिख रहा एक्जांपल दिख रहा गया हान है तो वह तो इस चलो अच्छा लगा आवाज सुन तो बात यह है अकांटिंग की इंकम है आप लोगों की 12 रुपे पीजी बीपी की टैक्सेबल इंकम है आप लोगों से अंजली बकड आप से कि अकाउंटिंग का टैक्स ज्यादा रहेंगा कि बुक्स का टैक्स ज्यादा सिब ये दो आकड़ों को देखो बागी पूछ मत देखा ये अकाउंटिंग का प्रोफिट है बारा लाक रुपए टैक्स का प्रोफिट है दस लाक रुपए किसमें टैक्स ज्यादा आएंगा बोलो कि टैक्स किसमें ज्यादा आएंगा अंजली हेलो कि सर्वा मेटिंग में नहीं है नहीं है अच्छा है थीक है महीं बता है देखों बारा लाक रुपए का अकाउंटिंग इंकम है दस लाक रुपए का पिजबी इंकम है सर जहां पे प्रॉफिट ज्यादा वहां पे टैक्स ज्यादा जहां पे प्रॉफिट ज्यादा सिंपर अंट जहां पे टैक्स ज्यादा ज्यादा जहां पे च इक जड़ क। आएंगा beth बुक्स मैं एक्स कमाएंगा sorry अकॉंटिंग में टैक्स क्शा ज्यादा एगत कि एगत क्वेंगा आएगा अपकॉंट के इंक्स जञाधा है फिन सब्सक्राइए का प्रॉफिट कीता है 12 लाग रुपए मतलब आप इंकम में चला कम बरके आ इस च्वेंटी टू के समझता जो बुक्स में करा वे बरावर यह च्वेंटीटी टू के समझता कि बुक्स का जो इस पर बताओ तो वोलो निमाशु छका नि कोई चीज कम भरी अपने अपने को भरना थी 120 आपने भरी 100 तो इसके अजय से 20 का क्या क्रिएट हो जाता है तो यहां पर क्या प्रियेट हो जाता लाइबिलिटी लाइबिलिटी आपको 100 देना थे अपने इसके अंदर क्या बनता बता हो तो डेफ़र्ड टैक्स लाइबिलिटी डेफ़र्ड टैक्स लाइबिलिटी टी टी एल कि समझ में आ रहा कि आप लोगों को देखो एक बारो कैसे समझना डीटीले की डीटीए है देखो देखो इस बुक्स में प्रफिट बारा लाग रुप है पीजी पीप्य में प्रफिट दस लाग रुप है चलान भरेंगे दस लाग तूप पर अपने कम बहा इसके लिए यहां पर बनता है डेफ़र्ड टैक्स लाइबिलिटी घेतिक मैं पॉइंट यहां पर क्या तेइब बन रहा है टेफिर्ड टैक्स लाइबलीटी अहां पर बन रहा है डेफिर्ड टैक्स लाइबलीटी है गेटिंग मैं पॉइंट है समझा कि कैसे आए डेपर टेक्स लाइबिटी चलो अब दूसरे एक्जामपल बजा का मैं अब बुक्स में सपोस्ट बुक्स में प्रॉफिट है ताकि सब चीजे छोड़ों सी प्रॉफिट की उपर देहन दो कि डेपी सेशन नहीं है सम्दोस नि Сब्कशी में प्रॉफिट है आप लोगों का दोलां कि इंकम टैक्स के पी जीबी का प्रॉफिट आ आथा हमस्यी प्रॉफित जाधा है तो इंकम टेक्स का टेक्स भी ज्यादा रहेंगा इंकम टेक्स का टेक्स ज्यादा रहेंगा बुक्स का टेक्स और प्रोफिट दोनों कम है आप चलान किस्ट उपर भरेंगे चार लाग के उपर भरना चाहिए था आपको दो लाग के उपर आपने इंकम टेक्स के अंदर देटा ज़्यादा अपनने कूछ अपने देड़ सो भर क्या है अपने कुछ बढ़ना थे अपने चार सो भर क्या है यहां पे बनता है डेप टेक्स एसे समझ मेरा यहाँ पर बनता है डेफ़र्ड टैक्स एसेट ठीक है तो देखो इसकी उपर फाइनल अगर अकाउंटिंग का टैक्स ज्यादा है अकाउंटिंग का टैक्स ज्यादा है इंकम टैक्स के समझ मैं रहा कि यह दो ही बाते द्याद में रखो कि डीटी एक बनता और डीटी एल कम बनता है बुक्स में ज्यादा है टैक्स एस कंपेट टू बीज़िवीपी तो डीटी ए ठीक है बागी का पूज भी ध्याद में रखना नहीं है गेटिंग मैं पॉइंट इसको कोई नोड़न गोको नोचघ्त क 25 तूøreकं मैं ठीक है और दूसरी बाथ आप लोगों का सैटेड же डाग आशिक अ है टेस्ट को एस तुका टेस्ट है ओक्य है वेव ग्रेट देड थेंक यू